ही से तो बंचो है थो थो बस्तार्ट करते हैं या है स्पेसिफिक केक में ю हीट के बारे में हां वह ही चल रहा है तो आफ है स्पेसिफिक हीट तो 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 किसी बी, सब्स्टैन्स का टैंप्रेचर ONE डिगरी से किसी भी सब्स्टैन्स का टैंप्रेचर कोई भी सब्स्टैन्स है वान गराम ले लुँग जो ही ता अपने दी उसके बाद में जो मैने बताय था कि यह क्या आएगा तो आपने पोला था कि इसका अधिका मैने इसका डैबिनेशन मताया था कि सर एक बहुत रिकुरिट तो ए लग पूरात था q is equals to m s delta t तो यहाँ पर जो क्या होता ही यह specific heat होती है यह क्या होती है specific heat that is q by m delta t यह आ गही मेरी specific heat समझ मैं आया है आया है नहीं है अरे समझ मैं आया है कैसे कि देखो तो जब मैं इसको वन ग्राम कर दूगा इसको वन डेरी कर दूगा तो q s is equals to q हो जाएगा समझ मैं तो हम बोल में थे थे सर this is the amount of heat which is required to raise the temperature of one gram of substance through one degree Celsius exactly आप देखोगे तो specific heat ऐसे calculated करता है किसी भी substance की ठीक है न टोटल heat गीवन टोटल मास टोटल temperature rise ऐसे निकालोगे तो यह specific heat आपको बता देगी मैंने आपको यह भी बताया था कि कितने heat की जरुद पड़ती है दो पेजी मास होता है उसको 5 to 10 degree Celsius पर ले जाने के लिए वो आपने calculate भी कर लिया था और आगे भी हम चल पड़े थे तो आज जो है हम थोड़े और अच्छे कोशन करेंगे समझ मैं हाँ हाँ तो देखो आज जो हम करेंगे वो क्या करेंगे देखो एक बर देहां से अज हम करेंगे question पहले try फिर उसके बाद फ़र्दर पहले दो system का question करेंगे फिर 3 system का question करेंगे ऐसे करते करते मूं करते चलेंगे ठीक है तो एक question है वो लिख को आप लो वें टू कि वें टू वोडी ए एन बी और डिफरेंट temperature वें लिख लो वैं टू बोडी A and B are at different temperature. Different temperature. समझ मैं है? हाँ. Different temperature. ठीके न? ठीके न? Different temperature. समझ मैं हाँ? हाँ. आगे लिखनो. When they are touched. या when they touch. When they touch. Heat flow continue. Heat flow continue. इसको एक बार मा पहले थोड़ा अच्छे से बता देता हूँ. इसको मैं अच्छे से बता देता हूँ. कि सर जब भी कोई दो बोडी आपसमें टच की जाती है. है ना? जब भी कोई दो बोडी जहों डिफरेंट टेंपरेचर पे हैं. इसको आप तच करते होगे, तो हीट फ्लो करती एक बोडी से दूसरी बोडी पे. करती है यह नहीं करती? करती है ना? वो कब तक करती रही? कब तक करती रही? एक फ्लो ना मिं उस चीज का है, जहाए है, that energy flow due to the temperature difference, एक बोड़ी ए ए उसका temperature टी ए, एक बोड़ी ए उसका temperature टी बी, heat flow करेगी, यह energy flow कररे ए, उसी कौम क्या बोलते है, heat बोलते है, क्यों बोलते है, heat, क्योंकि this flow due to the temperature difference between A एन B, ठीक है, तो लिए लेना heat flow दोनोगा temperature सेम न हो जाए हाँ तब तक शाबाद तो हम बोल सकते हैं की heat flow from one body to another body is continue until the temperature does not becomes equal heat flow heat flow from one body to another body another body until until their temperature does not becomes equal समझ में है until their temperature their temperature does not becomes equal समझ में है आया है हाँ बिल्कुल आया उसके बाद इन्होंने क्या था कि सर कि सर मालो हमारे पास एक बोडी है मालो हमारे पास एक बोडी है ये इसका मास है 2 kg और इसका temperature है initial temperature 80 degree celsius इसका temperature है initial temperature वो है 80 degree celsius दूसरी बोडी है बी इसका मास है वन केज़ टेंपरेचर इनिशेल है वह थर्टी डिगरी सेल्सियूस इनिशेल टेंपरेचर है वह थर्टी डिगरी सेल्सियूस ठीगे ना हाँ वह ने इसके बाद में बोला कि सर इसकी स्पेसिफिक ही कैपसिटी है वो है कैलोरी जी addressing और इसकी है वो है क्लोरी इनिशेल है उसकिभी बाट काटि डिगरी सेल्सियस तो कोशन क्या है, तो कोशन क्या है, find, find the final temperature, find the final temperature of both the body, both the body. और we can say, find the final temperature up to which heat flow will continue, समझ मैं है, हाँ, तो सोचो शबास, करो, ट्राइए करो, ट्राइए करो शबास, आपके दिमाग में एक बात आई होगी, सर, जितना ये heat, करें देखो, क्या इसका temperature जादा है, इसका temperature जादा है, और इसका temperature तम, ज्यादा temperature मतलब, ज्यादा energy, कम temperature मतलब, कम energy, हागे नब, तो energy यहाँ से यह flow करेगे, मतलब, जितनी ये energy देगा, जितनी ये energy देगा, इसको, उतनी energy लेगा, कहने का मतलब, जितना, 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 ए, इसका नाम है, देगा, उतना, भी, लेगा, हागे न, हागे न, हागे न, हागे न, हागे न, तो इसने जितनी heat ली होगी, मतलब, इसने जितनी दी होगी, उतनी इसने ले ले ली होगी, दोनों का लिक्रेट कर देते हैं, और final temperature तो तुम्हें पता है, दोनों का बराबर तो होगा, सब तक तो heat flow करेगी, उसके बाद flow करना बंद कर देगी, तो final temperature इसका भी वही होगा, और इसका भी वही होगा, तो हमने इसमें देखा, हमने देखा, सर क्यों इसके स्टू क्या होता है, ms delta t, इसमें देखा, यह q1 था, और यह q2 लिख देता हू, q2 इसका स्टू, m2, s2, delta t, अब यह heat देगा, तो क्या है, और यह q1 था, q2 है, मतलब जितनी heat इसने दी, उतनी इसने ली, है ना, यही ना, हाँ, तो m1, लिखो m1, 2 kg, s, 2 kcal, delta t, अब यह heat देगा, तो क्या इसका final temperature, इसके initial temperature से कम होगा, जल्ली बदाओ, क्या इसका final temperature, इसके initial temperature से कम होगा, और जो final temperature होगा, वो दो मतलब मैं माल लेता हू, t final is equals to t, and this t is greater than, sorry, this t is less than 80 degree Celsius, and this t, this t, सोचना एक बार, क्या इसके लेगा, तो इसका temperature बढ़ेगा, तो इस case में t final होगा, that is t, that is greater than ti, और we can say 30 degree Celsius, वो जो t ए, दोनों का same होगा, वो 30 degree से तो जादा होगा, और 80 degree से कम हो, है न, तो m1, s1, इसके case में, m1, s1, delta t, delta t क्या होगा, हायर कोन सा होगा, हायर कोन सा होगा, हायर कोन सा होगा, इस case में, जल्दी बताओ, t याए t, t याए t, कोन आयर होगा, a t, a t minus t, यह final temperature है t, is equals to, m2, s2, delta t2, t2, तो m2 क्या है, 1 kg, s2 क्या है, 4, और delta t2, उसमें क्या लिखेंगे, हायर कोन सा होगा, t होगा, 30, अरे simple सी बात है, t होगा, क्योंकि इसका temperature कम था, इसका बढ़ेगा, उसका temperature जादा था, उसका गटेगा, तो मैं लिखूँगा, t minus 30, अब क्या करना है, 4 से 4 गटेगा, 80 minus t, और t minus 30, कितना हो जाएगा, 2 t is equals to 110, then t is equals to how much, 55 degree Celsius, t is equals to how much, 55 degree Celsius, समझ में आया है, t is equals to how much, 55 degree Celsius, वो देख तु खुझ सोच, वो इस से कम है, 80 से और 30 से जादा है, तो फाइनल टेमपरेचर जब तक ये एक दूसरे को हीट ट्रांसफर करते रहेंगे, वो वो टेमपरेचर है, 55 degree Celsius, समझ में आया है, अरे आया है कर नहीं आया, नहीं आया है, आया है, चलो तो फिर आगे चलते हैं, हाँ, देखते हैं, आगे हमने स्टार्ट किया, टेमपरेचर को रिपीट कर दो, किसको रिपीट कर दो यह तो बताओ, टेमपरेचर को किसको रिपीट कर दो, बोलो तो बच्चों ये कोशन था ये अमने कर लिया ये कोशन था ये अमने कर लिया अब ऐसे ही एक दो कोशन और करके फिर फर्दर चलेंगे है ना हाँ तो आजाओ आजाओ शाबास अब शाबास लिखो लिखो वोटर है इस बीकर में या इस बालती में बाल लोग बैड़ेज तू केजी ये त्व केजी ओ तैमपरिचर फोर्टी डिगरी सल्चिस तू केजी एड टेंपरिचर फोर्ती डिगरी सल्चिस है ना, हाँ, दूसरी है, 1 kg, bucket, 1 kg, ओ टेंपरेचर, 90 डिग्री सेल्सियस, हाँ, हाँ, टेंपरेचर, 90 डिग्री सेल्सियस, है ना, हाँ, सल बिल्कु, कुर्शन क्या है, वेन बेविल इंटरमिक्स विद इच अधर, वोटर है यह याद रखना है, इतना याद रखना है यह वोटर, वोटर है तो तुम्हें यह भी पता हो ना, चेन की स्पेसिफिक हीट क्या होगी, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वोटर की स्पेसिफिक हीट क्या होती है, जल्दी बताओ, अरे वोटर की स्पेसिफिक हीट क्या होती है, वन, वन गिराम पर सेंटीमेटर, ऐसा कुछ था न, हाँ, मैंने लिखवाया भी था, आपको सहल, आपको याद होतो, वन कैलोरी पर ग्राम पर डिगरी सेल्शियस, डेल्टा वोटर था, वन कैलोरी पर ग्राम पर डिगरी सेल्शियस, ठीक है न, वो 4200 उसमें आ जाता है, केजी पर डिगरी सेल्शियस में, जूल केजी पर डिगरी सेल्शियस में है न, हाँ, अच्छी बात है, अच्छी बात यह आगया, यह आगया, है ना? पूचा गया, find the final temperature, find the final temperature up to which heat flows continue. Find the final temperature temperature अप टूविच, अप टूविच, heat flows continue. समझ मैं, हाँ, जल्दी बताओ, final temperature क्या होगा, जब एक जूशने में, इंटर्मिक्स कर दिये जाएंगे, जब मैं मालनो, 2 kg की भाल्टी को, 1 kg वाले इसमें डाल दूगा, जल्दी बताओ, शाबास, जितना है, किसका temperature है, this temperature है, इसका temperature है, low है, जितना है यह देगा, उतना है लिएगा, यह कितना देगा, सरह एम ऑन केजी 10 रखना तो याद रखना यह ग्राम में और यह एग говорить तो इह तो उसको केजीमी अपर लूँ या इसको ग्राम में रहा है यादर रखना तो इसका तमपरेचर कि हैगा कम ज्याद़ा कैं 90 सोंसिस मा organizate है। जितना हम उतना यह लेगा कि कीछ है झूप की थो करद तो mi टो 1 जो ठीक हाएगाρεί प्रत बहए इसका तंपरुस tie जाधा भाइनल टैंपरेटर इसका क्या हो द जाएगा जादा है इस सजादा को T final क्या है ती ए आम दो का टी क्या मम लगती असदी इसको तो हमने T final लिख दिया, T initial क्या था? 40 degree Celsius. क्या calculate कर लोगे? क्या calculate कर लोगे? 1000 से 1000 कटका, 2 बच गया, 90 minus T into 2T minus 80. Then 3T is equals to how much? जल्ली बताओ. 3T is equals to how much? 90 plus? 180, that is 170. T is equals to 170 by 3. समझ मैं? कां 50 भाई? द्यान से देखो. द्यान से देखो, शाबाज. 170 by 3 आएगा. ठीक है? अब बाब आती है किस तरफ? इस तरीके से तरफ? कर लेंगे. इस तरीके से तरफ कर लेंगे हीट एक्स्चेंज. सुरी क्या बोलता है? तू देगा मैं लूंगा से. अब बाब आती है कि सर्फ? एक, दो, तीन हो. मतलब तीन से जादा हो या तीन. तो फिर क्या करते हैं? उसमें तो सर्दिक्कत आजाई. है ना? उसमें तो क्या पता किसका increase हो रहा है, किसका decrease हो रहा है? तो उसके लिए एक specific method use करते हैं. उसके लिए एक specific method use करते हैं, heat exchange का. दो के case में तो आप easily समझ के अच्छे से कर लोगे आप लोग. पर जब बात आएगी, इस से जादा आएगी. मतलब, more than two में, more than two में. हलागी more than two वाला भी इस से कर लेंगे. तो वाला भी इस method से कर लेंगे, जो मैं अभी बताने जा रहा हूँ, इस channel method है. और more than two में तो ये use करना ही करना पड़ेगा. heat exchange between more than two bodies. यहाँ पर हम करते हैं, net heat exchange का तरीका यूज़. मतलब, भाई, झाला भी बताने लेगा ही आए. मतलब भाई यहां पर क्या होगा वो देख जो हीट देगा जो हीट देगा उसकी यह उसके द्वारा दी गई हीट नैट उसकी इनर्जी को क्या कर देगी कम करदेगी न इसकी एनर्जी को कम कर देगी न तो उसका बूरेग चाहित उसके लेंगे न Admiral आप अगर इसके लिए क्या हुआ इसकी हीट में नेगे विसमें क्या लेगे तो देखो more than तो बेतो देखो more than two bodies के लिए हम एक standard procedure यूज़ करते हैं वो होता है heat exchange का मतलब हमें उसमें कुछ भी नहीं करना heat exchange जो भी आप निकालों उसमें आपको लिखना है Q is close to M S delta T delta T में लिखना है T final minus T initial मतलब अगर कोई heat lose करेगा तो क्या final उसका decrease हुझाएगा क्या final उसका decrease हुझाएगा temperature जो lose करेगा जो heat use करेगा उसका final temperature decrease हुझाएगा initial के comparison में तो ये value क्या है जो lose करेगा T final is less than T initial then delta T will be क्या negative इट इंप्लाइग जो पूरी term होगी यह मैं बोलूँगा क्यूं क्या आएगा negative क्यूं क्याएगा इट इंप्लाइगा negative है ना अरे हां कि ना उसका क्यूं क्याएगा negative हम हर बार यही फोर्मुला यूज करेंगे Q is close to ms delta T अब सोचो अब सोचो इधर लिखता हूँ Q is close to ms delta T और ms delta T में हम लिखेंगे T final minus T initial अब सोचो जो हीट जो energy gain करेगा जो जिसकी energy ज्यादा होगी जो energy जिसकी energy कम होगी वो energy gain करेगा जो energy gain करेगा मतलब heat gain करेगा heat gain करेगा मतलब क्या उसका final temperature increase हो जाएग क्या उसका final temperature increase हो जाएगा अरे क्या उसका T final increase हो जाएगा हाँ and T final will be greater than T initial तो मैं बोल दूँ हाँ उसका delta T है ये जो delta T है that will be positive हागी ना हागी ना तो it implies Q will be क्या हैगा पोजिटिव इसका क्यों नेगेटिव आ रहा था इसका क्यों पोजिटिव आ रहा है सोचो एक बार आप से सर मैं अपने फोर्मूले में हमें शाट T final minus T initial लिखूँगा जो गें करेगा उसका positive क्यों आ जाएगा जो यूज करेगा उसका negative क्यों आ जाएगा जो गें करेगा उसका positive क्यों आ जाएगा जो यूज करेगा उसका negative क्यों आ जाएगा सोच एक बार अगर एक ने 5 जूल energy या 5 जूल heat lose की तो minus 5 और जिसने gain की तो plus 5 जिसने 2 bodies हैं एक ने 5 जूल energy lose की तो minus 5 और एक ने 5 जूल energy gain की तो plus 5 net कितना हो गया net heat exchange कितना हो गया zero net heat exchange zero नहीं हो गया अरे पुरे system का surrounding से पूछ रहा हूं यह a और भी a system है इसका बार वाले के साथ क्या हो गया zero न एक ने घटा नहीं अपनी एक ने बढ़ा ली तो net कितना हो गया zero बार वाले के साथ एक की गटगी तो एक की बढ़ गए तो इस system में पहले energy कितनी थी बाद में भी उतनी रह गई कि समझ में आया आया नहीं आया आया ना हाँ तो जब more than two bodies होती है उस case में हम यूज़ करते है नेट इक्सचेंज का में नेट हीट एक्सचेंज में अधर मतलब डैल क्यों नेट इस गुस्तु जीरो एक समझ में आया ना कि आया क्या हाँ अब यही तरीका यूज़ करके कोशन भी सोल करूंगा कैसे अब दीख किसा इससे पहले वाला कोशन ही ले ले लेते हैं जिसमें अमने लिखा था कि टू केजी 40 डिग्री सेल्शियस है एक इसको रिपीट करते हैं चलो तो बच्चों तो बच्चों हीट एक्सचेंज मेथड से जो हमने कोशन इससे पहले किया था वही दूबात रहते हैं है ना वह पहले नोर्मली कोमन सेंसे किया था अब हीट एक्सचेंज से किया है कि टू केजी कि वोटर कितने फोर्टी डिग्री सेल्शियस पर एक्था वन केजी कि वोटर कितने पर 90 डिग्री सेल्शियस पर है अब सोच वोटर तो डेल डबलु का है डेल डबलु तो सर्वन कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सैल्शियस है तो इसने इन दोनों पर एक दूसरे में मिक्स किया मिक्स कर दिया कर दिया कर दिया किया इसका टेंप्रेचर है इसकी मोर्वन की एनरजी पर मोल्वन ज्यादा है इसकी एनर्जी पर मोलिक्यूल तो सिंपल सी बात है सर, हीट यहां से यहां फ्लो करेंगी, तो मतलब इसकी हीट जो होगी, वो क्या हैगी, Q is equals to M S delta T, और delta T को मैं हर बार लेखूंगा, T final minus T initial, ऐसे लिएटे, Q1, डेल Q1 plus डेल Q2 is equals to 0, है न, अब इसका डेल Q1 मानोगे या इसका हो तुमारी मर्जी है, मैं इसका डेल Q1 मान लेता हूँ, तो आएडा M 1 S1 delta T, T final minus T initial, प्लस M 2 S2 delta T, 2, तो T final minus T initial, इसका स्टू 0, अब देखना, M 1, 1 kg, अगर मैं S डेल्डू को, specific heat of water को, calorie, gram में लिखूँगा, तो इसको भी gram में लिखूँगा, तो kg को मैं ग्राम में लिखूँगा, तो 1000 आजाए, S1, 1, T final, T final क्या आएगा इसका, T final जो भी आएगा, मैं लिख दिया, T final is equals to T, T initial कितना, T initial 90 degree Celsius, plus M 2, M 2 कितना, 2 kg, 2 kg को मैं ग्राम में लिखूँगा, 2000, S2 कितना, वही वाटर है, वाटर है तो उसका, 1 calorie पर gram पर degree Celsius आए, T final, इसका कुछ भी ओटी final, मैंने T final लिख देना है, T, T initial इसका क्या है, 40 degree Celsius, soul करो, soul करो कि तो आपको पदा चलेगा, कि सर, ये कितना आगया, 100, T minus 90, is equals 2, ये इदर आएगा, 0 से इदर आएगा, तो minus का 2000, into 1 into T minus 40, है ना, 1000 से 2000 का एकट गया, तो 2 बच गया है आपर, तो हैगा minus का 2T, plus का 80, ये T minus 90, 3T is equals 2, ये उदर जाएगा, 170, T is equals 2, 170 by 3, समझ में आएगा, समझ में आएगा, आए बच्चो, भई ये आंसर आया, देख लो, net exchange, अब तीन सिस्टम का करें, जल्दी आजाओ, जल्दी आजाओ, अब ये तो समझ में आएगा होगा, सभी को, मेरे को पता है, अब तीन सिस्टम का करेंगे, कोशन, अब किसका करेंगे, थ्री सिस्टम का कोशन करेंगे, हाँ, सर थ्री सिस्टम का कोशन करेंगे, जल्दी फास्ट, जल्दी आजाओ, ठीक है, तीनों में क्या है, वोटर है, तीनों में क्या है, वोटर, थ्री केज़ी वाटर, तन दिग्री सेल्चियस पर, 4 केज़ी, 8 दिग्री सेल्चियस पर, 2 केज़ी, 5 दिग्री सेल्चियस पर, लिखो, 8 दें क्यों दें में मेरकों ने पता, इससे इट गई होगी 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 मेरकों ने पता, इसको डेल क्यू डू टू लगा, इससे एक अभी वह जोगी मैं डिल उसको नहीं पता इसको दएल क्यों फॉट फ्लस प्लस ब्चैयल उसको जिरो इन तीनों फोट्वर वालो इन तीनों को थी चप्रामान लो टोटल जी टोटल एक्सचेंज होगा तो उने और घर में लोग तो में रहेंगे लोगों connectors मि घर में यह सकाद ओने हैना तुमा देल्ट सब्सक्राइए नियुक्स्क्राणने सब्सक्रा horrific कर दिया हमने तो यह कब तक हीट एक्षेंज करेंगे कोशन के वह बढ़ा दें तौं दूबार से वें वें थी थ्री थी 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 आर मिक्स टुगेधर आर मिक्स टुगेधर तुगेधर देन देन find the final temperature then find the final temperature then find the final temperature आजाओ तो M1 S1 delta T तो T final T initial T initial कितना है इसका? T initial 10 degree Celsius plus Q2 M2 S2 T final T लिख लेना है T initial कितना है? 8 degree Celsius अब सोचना एक बार बहुत अच्छी बात S1 आप कैलोरी पर ग्राम पर डिगरी Celsius में लोगे तो मैं इसको ग्राम में लोगे इसको मैं किस में लोगे? 1 कैलोरी पर ग्राम पर डिगरी Celsius काफी हीजी पड़ता है हमें तो हम क्या करेंगे? मास को भी ग्राम में लिख देंगे तो 3000 इन्टू 1 T माइनस 10 प्लस 4KG का 4000 इन्टू 1 इन्टू T माइनस 8 प्लस 3 का 2000 इन्टू 5 शरी इन्टू 1 T माइनस 5 इसको स्टू 0 अब जब आप इनको इक्वेट करोगे, शोल करोगे तो इनके 1000-1000 कोमन निकाल लो 1000 इसका कोमन निकल गया 1000 इसका, 1000 इसका और कट जाएंगे बचे का क्या? 3 T देख रहे हैं ना? ओके बचे का क्या? 3 T माइनस 30 प्लस 40 माइनस 32 प्लस 2 T माइनस 10 इसका क्या जीरो तो T T को एड़ करो 3 T, 4 T, 7 T 7 और दो 9 T 9 T अब ऐसे 3 चले, आजाओ बच्चो देखो यह कितना आएगा? 3 और 4 और 2 90 और इदर आएगा इसका माइनस 30 माइनस 32 और माइनस 10 इसका स्टो आएगा? 62 72 72 यह आएगा इदर आके प्लस का 72 तो T इसका स्टो आजाएगा? 8 दिगरी सेल्सीएज हागी ना? हागी ना? हाग तो जब 3 different bikers में different container में same material यह अलग-अलग material doesn't matter अगर intermix किये जाते हैं तो हीट जब तक flow करते हैं जब तक तीनों का बराबर temperature न आ जाए और यह normally common sense से soul नहीं होता यह इसे सविता है ही स्टीं मैठपर से और यह को लोंतों कि जोब तक मैंने आपके बताया नहीं कि यह सारा क्रे ją है इसको क्या बोलते है लॉप मिक्सिंग अभली फाँगा इसको बोलते है लॉप मिक्सिंग अभी फाँगो इसको इसको ना तो अब हम लिख देंगे कि मिक्सिंग और अम्हें क्या करके इसको लो मिक्सिंग इसको वॉल किया लो मिक्सिंग यूज करके कि ठीवर यहाँ लिए मोरनेनोट 2 डिफरेंग में लुब क्यों से शोल कोतो है प्लिख से क् offshore मिक्सिंग से क्योंकि उसमें घबरा जाते हैं पता नहीं कौन से में कौन से का तेमप्रेचर बढ़ रहा हूँ कौन से का गठ रहा हूँ यह आता है नेट हीट एक्षेंड कि नेट हीट एक्षेंड कि विद स्राउणिंग इसको तो इसको फोल किया आंने बैल क्यों प्लस देल क्यों टूं प्लस देल क्यों ठीक प्लस दल Q4 प्लस दल Q5 अब तो दल QN इसको सरह हमने बाद में लिखा M1 S1 delta T1 प्लस M2 S2 delta T2 अब तो सोन MN SN delta T N इसको स्टो 0 फिर उसके बाद में लिखा M1 S1 delta T में लिखूँगा T final minus T initial प्लस M2 S2 delta T में लिखूँगा T final minus T initial याद रखना है है हमेशा T final minus T initial ही लिखूँगा और इसलिए मैं बार बार इस चीज़ को लिख रहा हूँ समझ में आ गया हमेशा आपको T final minus T initial निखला है चाहे वो positive आई चाहे negative आई ठीक है ना समझ में आए बच्चों ये था हमारा low of mixing low of mixing अब इस पर मैं कुछ question पूछ लो आपसे तो आपको घबराना नहीं है बिलकुल भी ठीक है हाँ चलो एक question करते हैं अच्छा question ये थोड़ा साथ चाहे थीक है लोव mixing पर ये तो कोई नहीं चल जाएगा देखो आजाओ सभी जल्दी आजाओ हाँ सर क्या है अब आपको लिखने थीक चलो चलो लिखो सभी शार हो जाओ हाँ को लिखो ढीक टीक हो थीक है तरीमोर डीक हहohः alltid थीक टीक हैजित हाँ लिख्व फ्रीक्ट मात ליेल ये दिखरे थीक्ट भी टीक हैं उरश्व तरीमोर तीक हैजिक रएल्ड़ IT विखरे एडिए रसव they have different specific heat capacity. है नहाँ, हाँ, three bodies of different material but same mass are at temperature 12 degree Celsius, 15 degree Celsius and 20 degree Celsius or at temperature 12 degree Celsius, 15 degree Celsius, 20 degree Celsius. different material तो इसका S1 अलगाएगा, इसका S2 अलगाएगा, इसका S3 अलगाएगा, स्पेसिफिक हीट तीनों के अलगाएगा, समझ मैं है, हाँ, अच्छी बात है, if A and B are touched, नाम दे दिया इसका A, B, C, if A and B are touched, A and B are touched, if A and B are touched, then final temperature is 13 degree Celsius, then final temperature T is 13 degree Celsius, इसका S1 अलगा, इसका S1 अलगा, इसका S1 अलगा, is 18 degree Celsius, then final temperature is 18 degree Celsius, then final temperature is 18 degree Celsius, find, find the final temperature, इसको S A मान लेना, इसको S B मान लेना, इसका S B मान लेना, यह अच्छा रहेगा, then find the final temperature, when, A and C are touched, find the final temperature, when A and C are touched, ट्राई गरो, शाबास, सभी बच्चे ट्राई गरेंगे, आपको 5 मिंट दिये जा रहे, शाबास, ट्राई गरो, चलो बच्चो, करते हैं अब ये, ठीक है न, हाँ, तो देखो क्या होता है, well, A and B are touched, A और B को touch करेंगे, तो क्या होगा, डैल QA प्लस डैल QB, इसकोस्टू 0, M1 या M A, S A, डैल T, T final को T मान लेते हैं, और T initial को जो भी है, कितना, 12 degree Celsius, प्लस, M B, S B, डैल T को क्या लिख देंगे, T minus 15 degree Celsius, इसकोस्टू 0, है न, हाँ, अब इसको सोल करेंगे, तो M A क्या होगा, इसका मास, अब आपने इसको ऐसे लिख दिया, यहां से आपका M A कै, M A भी तो गीवन होगा ना, यह नहीं दिया गया, सेम बास था, M A, M B सेम होगा, तो M M मान लेते हैं, M M, तो M common लेंगे, तो एकड़ जाएगा, पूरे में common ले लो, बच्चे का क्या, S A is equals 2, T minus 12, T minus 12, और T final क्या है, T final आगे है, 13 यहां पर देखो, तो 13 minus 12, plus S B क्या है, S B है, given नहीं, T final क्या आगे, जब A और B टच्च किये, 13, तो 13 minus 15, is equals to 0, यही है ना, है ना, हाँ, यही था 13, 15, 12, whatever, हाँ, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, तिरे वहने क्या, सर, अब B और C को टच्च करते है, B और C को टच्च करोगे, तो डेल Q B, प्लस डेल Q C, is equals to 0, तो आएगा, M, S B, डेल्टा T, तो डेल्टा T में आएगा, T final minus T initial, T initial कितना है, B का, B का T initial है 15, T final क्या हो जाएगा, B और C टच्च के जब, 18, तो यहाँ पर लिख देंगे 18, तीक है, प्लस, C, M, S, C, Denta T, T final क्या हो जाएगा, 18, देखो, initial कितना है C का, 20, is equals to 0, M से M common लेंगे, यहाँ पर तो निकल जाएगा, out हो जाएगा, S B is equals to 2 आएगा, यहाँ पर रहाँ से देखना, पहली में आया था, S A, PLUS, यह मैं बोलू, S A, MINUS, 2 S B, is equals to 0, यह पहली equation आएगा, यहाँ पर दूसरी equation बनेगी, वो बनेगी, 3 S B, MINUS, 2 S C, is equals to 0, ठीक है न, हाँ, अब बत रहा है, लास्ट, A और C को टच करेंगे, A और C को जब मैं टच करूँगा, A और C को जब मैं टच करूँगा, तो डेल Q A, PLUS, डेल Q C, is equals to 0, डेल Q A की वैल्यू क्या आएगी, M, S, S क्या आएगा, S A, डेल्टा T, T माइनस, T इनिशल, यह तो निकालना है ना, यह तो निकालना है, हाँ सर, तो T फाइनल क्या कर देंगे, T मान लेंगे, वो T इनिशल क्या है, 12, PLUS, M, S, C, T फाइनल माइनस T इनिशल क्या है, C का, 20, is equals to 0, अब देखना है, एक बार सोचना लेहां से, M, M कॉमन ले लिया, S A, T माइनस 12, PLUS, S C, T माइनस 20, is equals to 0, अब सोचना है, एक बार, कि यह S A है, और यह S C है, है ना, हाँ, यह इरिलेशन है, S C का, S B का, यह S A और S B का, है ना, बच्चो, हाँ सर्थ, तो अब आप, कैसे तिक्डम बाजी लगा के, इसकी रूसकी, यहाँ पर लियाओ, दोनों को A की फोर्मेशन में लिख दो, S A को A रखो, कोई दिक्रत नहीं, तो S C को, S A की फोर्म में रख दो, S C को, S A की फोर्म में रख दो, ताकि क्या हो जाए, दोनों कोमन निकल जाए, कैसे, मैं बोलू सर, यहाँ पर मैंने S A is goes to T minus 12 लिख दिया, और यदर हम लिख देंगे, minus S C is goes to T minus 20, तो S C की फोर्म में लिख दू जातो, या S A की S C की फोर्म में, वो यहाँ से लिख देंगे, तो S A की वैल्यू S B की फोर्म में आ रही है, और S C की S B की फोर्म में, तो क्यों ना हम उन दोनों को रिप्लेस करके S B की फोर्म में लिख देंगे, तो S A की वैल्यू क्याएगी यहाँ से देखो, S A is equals 2, 2 S B, that's it, और यहाँ से S C की वैल्यू, S C की वैल्यू आएगी, 3 by 2, S B, दोनों की वैल्यू पुट करो, S A की वैल्यू, 2 S B, 2 दिख रहा है, हाँ, S B, T minus 12, T minus 12, S C की वैल्यू क्या है, minus S C, S C की वैल्यू क्या है, 3 by 2, तो यहाँ आपने लिख देंगे, minus 3 by 2, S B, है ना, हाँ, और उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम करेंगे, सही चल रहा है, सही चल रहा है, हाँ, उसके बाद करेंगे, T minus 20, आप देखना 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 से, कि मैंने S B से S B मार दिया, ठीक है, तो क्या बचा, इदर बचा सर 2 T minus, यह इस 2 को और इदर लियाओ, इस 2 को और इदर लियाओ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यह आजाएगा, into 2, तो जाएगा, 40 minus, 48, is equals 2, इदर देखो, minus 3 into T, तो minus 3 T, into minus minus plus, 60, अब मैं यहाँ से क्या जाएगा, minus 3 T plus 4 T, तो यह आएगा, plus का 7 T, इदर आते ही, 7 T, यह इदर जाएगा, तो कितना हैगा, 108, तो T की वैल्यू आजाएगी, 108 by 7, degree Celsius, समझ मैं आया, समझ मैं आया, बच्चों समझ मैं आया यह, अरे आया यह नहीं आया, आया ना, तो ऐसे, यह पता नहीं किसका, जिसका ठीक है तो अच्छी बात है, तो ऐसे हम इसको कर लेंगे, जब AOC को आप पच्छ करोगे, तो फाइनल टेंपरेचर यह आया है, यह इतना ही है, बाकी कल पढ़ेंगे, हमने आज क्या पढ़ा, हमने पढ़ा, क्या, जल्दी बताओ क्या पढ़ा, हमने पढ़ा, लो अफ मिक्सीं, ठीक है, हाँ, और उसके कोशन किये, ठीक है, हमने यह बात पढ़ी, जब भी कोई बोडी है, आपस में डिफेरेंट टेम्परेचर की टच की जाती है, तो हीट तब तक फ्लो करती ही, जब तक उनका टेम्परेचर बराबर ना हो जाए, समझ मैं है, ओके, तो बच्चों कल मिलते हैं, इसी क्लास में, है ना, बाई,